यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने PFI के खिलाफ केंद्र सरकार के एक्शन का स्वागत किया। IndiaTV के संवाददाता विशाल प्रताप सिंह ने यूपी के मंत्री ब्रजेश पाठक से खास बातचीत की है। उन्होंने क्या कहा है, सुनिए।
PFI को बैन किया है एमएचए ने। हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी मौजूद हैं। सर, जिस तरीके से PFI को बैन किया गया है, लगातार कार्रवाइयां चल रही थी, कैसे देखते हैं एमएचए के इस फैसले को?
देखिए, PFI को बैन करने की सूचना जब प्रातःकाल उत्तर प्रदेश के लोगों को मिली, पूरे प्रदेश की जनता में हर्ष की लहर है। आदरणीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी का पूरे प्रदेश की जनता ने आभार प्रकट किया है। जिस ढंग से असामाजिक गतिविधियों में, गैर कानूनी गतिविधियों में प्रदेश के अमन चैन को डिस्टर्ब करने में लोग लगे थे, पूरे देश में नेटवर्क फैला रहे थे और बहुत बड़ा कदम है और अच्छा कदम है और जनता ने इसे बहुत अच्छा लाइक किया है।
यूपी एटीएस, यूपी एसटीएफ मामले की जांच कर रही है, जो उनके पास डॉक्यूमेंट मिलती है, ऐसा लगता है कि आतंकी गतिविधियों में वो लोग शामिल थे।
देखिए, आप जानते हैं कि हमारी सरकार लगातार अपराध पर जीरो टॉलरेंस की नीति के तहत काम कर रही है। हमारा मानना है कि जो भी गैर कानूनी गतिविधियां करेगा उत्तर प्रदेश में उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। लेकिन केंद्रीय गृह मंत्रालय ने आदरणीय अमित भाई साहब ने जो स्टैंड लिया है, बहुत नेक कदम है। पूरे देश में इसकी सराहना हो रही है। प्रातःकाल से ही लगातार फोन कॉल्स आ रहे हैं और सब लोगों ने माना है कि बहुत सही समय पर और बड़ा कदम आदरणीय गृह मंत्री जी ने उठाया।
आदरणीय गृह मंत्री जी ने बड़ा कदम उठाया है, ये कहना है ब्रजेश पाठक का, जो उत्तर प्रदेश सरकार के उप मुख्यमंत्री, उनका कहना है कि उत्तर प्रदेश में जो भी गड़बड़ गतिविधि करेगा, चाहे वो PFI हो, चाहे उससे जुड़ा हुआ कोई भी संगठन हो, सबके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी और अपराध के खिलाफ, अपराधियों के खिलाफ यूपी सरकार का जो जीरो टॉलरेंस है, उसी के तहत PFI को बैन करने की जो सिफारिश उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से भी भेजी गई थी, एमएचए ने उसी को देखते हुए ये बड़ा बैन PFI पर लगाया है। मकसूद आलम के साथ विशाल प्रताप सिंह, IndiaTV, लखनऊ।
और हमारे साथ तमाम हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। इस वक्त हमारे साथ मुंबई से दिनेश मौर्य जुड़े हैं, वो हमारे लखनऊ से हमारे साथ विशाल प्रताप सिंह हैं, बेंगलुरु से हमारे साथ राघवन हैं, साथ ही पटना से हमारे साथ नीतीश चंद्र हैं और जयपुर से हमारे साथ मनीष भट्टाचार्य भी जुड़ गए हैं। लेकिन आपको बता दें, इस वक्त जो सबसे बड़ा एक्शन हो रहा है उसकी जो शुरुआत हुई थी वो शुरुआत हुई थी दक्षिण भारत से। इसलिए मैं सीधा पहले राघवन के पास जाता हूं, क्योंकि राघवन, आपको याद होगा कि वही उसकी जन्मस्थली है PFI की, कर्नाटक साथ ही साथ केरल। अब ये जो कार्रवाई, ये जो बैन हुआ है, इसके पीछे कोई ठोस सबूत तो मिले हैं, क्योंकि बताया जा रहा है कर्नाटक से भी कई लोगों के जो पकड़ा गया वहां से आईडी के डॉक्यूमेंट्स मिल रहे हैं, किस तरह से आईडी बनाया जाता है, लोगों को सिखाया जा रहा है, उसके मटेरियल्स मिले हैं।
जी बिल्कुल, देखिए अमित, जब से इस ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्मेशन हुआ है तकरीबन तब से मैं इस PFI को कवर कर रहा हूं और ये बहुत लंबी पेंडिंग मांग थी यहाँ पर जो जितने भी लोग इसमें PFI की वजह से हताहत हुए हैं। काफ़ी समय से इसकी प्लानिंग हो रही थी, जैसा हम बता रहे हैं। फिलहाल मैं मौजूद हूं यहाँ पर, आप देखिए PFI popular front of India का स्टेट हेड ऑफिस है।
बेंगलुरु के एसके गार्डन इलाके में। जब से ये फॉर्मेशन हुआ 2010 में, अगर हम आपको बताएं तो 2010 में प्रोफेसर केजे जोसेफ ईश निंदा के विवादों से घिरे केजे जोसेफ की हथेली काटी गई थी। उस वक्त सबसे पहले PFI का नाम 2010-11 में सामने आया था। 12 में केरल सरकार ने ये एफिडेविट के जरिए केरल सरकार ने हाईकोर्ट में ये बताया था कि ये बैंड ऑर्गेनाइजेशन जो सिमी बाबरी मस्जिद विवाद के बाद जिस संगठन को बैन कर दिया गया था इंडिया में, उनके लोगों ने PFI की स्थापना की। और तब से लेकर अब तक अगर हम सिर्फ केरल और कर्नाटक, जहां पर बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है अमित इनका, उसकी बात कर लें तो 30 से ज़्यादा इन इनके खिलाफ, इनके कार्यकर्ताओं के खिलाफ मर्डर के मामले, 80 से ज़्यादा अटेम्प्ट टू मर्डर के मामले और 136 से ज़्यादा दंगा फैलाने के मामले हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पिछले 10 सालों में इन्होंने एक धर्म विशेष का प्रचार करने के लिए किस तरह से आतंकी गतिविधियों को यहाँ पर अंजाम दिया। और यही वजह है कि यहाँ के तमाम हिंदू नेता लगातार इस बात की मांग कर रहे थे कि ये PFI पर बैन लगाने का सबसे सही समय है। काफ़ी देर हुई है ऐसा आप लोग हमें बताते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ के जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं जो PFI के कार्यकर्ताओं की वजह से जिनके परिवारों को नुकसान पहुंचा है, वो इस बैन का स्वागत कर रहे हैं।
जी बिल्कुल टी राघवन, और PFI की जिहादी सोच का पर्दाफाश उसी दिन हो गया था जब एक्शन लिया जा रहा था, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे थे। नीतीश चंद्र का रुख कर लेती हूँ, पटना से जुड़े हुए हैं। फुलवारी शरीफ से पूरा प्रोपेगेंडा खुलकर सामने आ गया कि दो तक इस्लामिक कंट्री भारत को बनाना है। युवाओं को किस तरह से ट्रेनिंग दी जा रही थी। नीतीश, आपने एक रिपोर्ट तैयार की थी जिसमें राम मंदिर, बाबरी विध्वंस का भी जिक्र किया गया था। क्या क्या उस दिन आपको मिला था आपकी रिपोर्ट के दौरान जिससे ये साफ तौर पर जाहिर होता है कि PFI का सोच क्या था, उनका एक्शन किस ओर आगे बढ़ रहा था?
जी हाँ बिल्कुल। देखिए, पटना के फुलवारी शरीफ में जो PFI के दफ्तर पर छापेमारी हुई थी, सच पूछिए तो उसी समय से ये पृष्ठभूमि बन गई कि आखिर PFI किस तरह से काम कर रहा है, किस तरह से देश विरोधी गतिविधियों में शामिल है। इंडिया विजन 2047 का वो डॉक्यूमेंट्स जो उस दफ्तर से मिला था उसे मैंने पूरा पढ़ा है। उसकी एक एक लाइन बताती है कि किस तरह से PFI देश विरोधी गतिविधियों में शामिल है और उसमें पाकिस्तान से संबंध रखने की बात कही जा रही है, पाकिस्तान से मदद तक की बात कही जा रही है, आईएसआईएस से मदद की बात कही जा रही है, मुस्लिम कंट्रीज से हमें कैसे अपने रिलेशन डेवलप करने हैं ये कहा जा रहा है। ये सारी लाइनें अपने आप में पर्याप्त हैं ये बताने के लिए, ये साबित करने के लिए कि PFI जैसा संगठन प्रतिबंधित होना चाहिए। और उसमें जिस तरह से इंडिया विजन 2047 में कहा गया कि जिस तरह से ब्रिटिश राज के पहले जो मुगल राज था हमें वैसा फिर से स्थापित करना है, हमें टू दो हज़ार सैंतालीस तक इस्लामिक कंट्री बनाना है और उसके लिए पूरी रणनीति बाज़ाब्ता बताई गई है कि हमें बाहर से दिखना तो इस तरह से है कि हम समाज का काम कर रहे हैं, लेकिन हमारा जो मूल उद्देश्य है वो है इस्लामिक कंट्री, इस्लामिक जो रूल है उसको स्थापित करना।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।